हेलो एवरीवन, और आज हम करने जा रहे हैं समरी gitanjali song 2 की, जो कि पब्लिश हुई थी 1912 में, जिसका टाइटल है when thou कमांडेस्ट मी। तो अब इसे शुरू करते हैं। पहली शुरुआती लाइंस में पोइट कहता है जो भगवान हैं वो उससे गाना लिखवाते हैं, वो उसे प्रेरित करते हैं, वो उसे इंस्पायर करते हैं गाना लिखने के लिए, जिसकी वजह से वो प्राइड से भर उठता है, उसका दिल खुशी से भर उठता है और खुशी से इतना भर जाता है जैसे टूट ही रहा हो, यानी कि इतनी खुशी उसके हार्ट में समा ही नहीं पा रही है। और जब पोइट भगवान की तरफ देखता है तो उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, वो रोने लगता है, वो काफ़ी प्रफुल्लित महसूस करता है। आगे पोइट कहता है कि उसकी लाइफ में जितने भी हार्श पल हैं, जितनी भी हार्डनेस है, जितनी भी कठोरता है, जितनी भी कठिनाई है, कर्कश जो उसकी लाइफ हो गई है, यानी कि जो भी कड़वापन है, ये सब एक स्वीट लय में, एक स्वीट हार्मनी में बदल जाता है। और जो उसका प्यार है भगवान के लिए, वो किसी सी के ऊपर उड़ रही बर्ड जैसे अपने पंख फैला लेती है ना, उस तरीके से फैल जाता है उसका भगवान के प्रति जो प्यार है वो। इसके आगे जो पोइट है वो कहता है कि उसे पता है कि भगवान उसके गानों से खुश हैं और ओनली जब वो ये गानों को गाता है, केवल ओनली तभी ही वो भगवान की प्रेजेंस में, भगवान की नज़रों में आ पाता है। पोइट आगे कहता है कि वह कभी भी खुद भगवान के चरणों तक नहीं पहुंच सकता, पर उसके जो गाने हैं केवल उन्हीं की मदद से वो भगवान के पास पहुंचने की कोशिश करता है। पोइट कहता है कि वो इन सब चीज़ों से इतना खुशी से भर उठता है कि वो ड्रंक महसूस करने लगता है, मतलब ऐसा महसूस करने लगता है जैसे जीवन की सब चीज़ों को वो भूलता जा रहा हो, वो बस उसी चीज़ को महसूस कर पा रहा है, उस खुशी को महसूस कर पा रहा है। और वो ये भूल जाता है कि वो भगवान का केवल एक मैड सर्वेंट है, वो भगवान को अपना दोस्त मानने लगता है। तो ये थी summary of gitanjali song 2। अगर आपको मेरी समरी पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपने फेवरेट लोगों को मेरे यूट्यूब चैनल का लिंक देना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपकी कोई सजेशन है या आपकी कोई क्वेरीज हैं या आप चाहते हैं कि मैं किस टॉपिक पर वीडियो बनाऊं, आप उसे मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। Thank you so much.